Maintenance of center buffer coupler. This will be covered as per latest maintenance manual version July 22nd. इस चार्ट में विभिन्न मेंटेनेंस शेड्यूल की फ्रीक्वेंसी और कपलर की पोजीशंस दिखाई गई है। D1, D2 और D3 schedule rake में ही कपल्ड पोजीशन में होंगे और सभी शॉप शेड्यूल अनकपल्ड पोजीशन में होंगे। तो चलिए D1 trip schedule. एक, कपलर हेड में किसी प्रकार के डैमेज के लिए इसका विजुअल निरीक्षण करें। दो, कपलर ऑपरेटिंग मैकेनिज्म की जांच करें और दिए गए टर्शरी लॉक पिन व्यवस्था की क्षति, ढीले बोल्ट आदि के लिए चेक करें। तीन, प्रॉपर कपलिंग सुनिश्चित करने के लिए टेलटेल रिसेस की जांच करें। चार, कपलर करियर सहायक उपकरण और उसके स्प्रिंग का क्रैक और टूटने के लिए निरीक्षण करें। पाँच, ढीले टूटे गायब नट बोल्ट, स्प्लिट पिन और फ्रंट करियर प्लेट की स्टिफनर प्लेट का विजुअल निरीक्षण करें। छह, टर्शरी लॉकिंग पिन यदि लगाई गई है तो की उचित लॉकिंग सुनिश्चित करें। नेक्स्ट है D2 schedule. इसमें है D1 schedule के सभी आइटम, सहायक उपकरण और मैनुअल अनकपलिंग डिवाइस के वियत स्लाइड वाले क्षेत्र पर ग्रीस लगाएं। अगला चरण D3 schedule है। इसमें है D2 schedule के सभी आइटम। एक, कपलर हेड बॉडी के नंगे स्टील क्षेत्रों को मोली कोट D321R या समकक्ष ड्राई स्प्रे से कोट करें। दो, फ्रंट करियर प्लेट की स्टिफनर प्लेट की मोटाई और जंग की जांच करें। यदि कमी 4 mm से अधिक पाई जाती है तो इसे बदल दिया जाना चाहिए। तीन, रोटरी असेंबली में एक्सेस गैप की जांच करें और सुधारात्मक कार्रवाई करें। अब आगे है shop schedule number one S S one. Schedule D three के सभी आइटम जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है। प्लस शॉप शेड्यूल एक के दौरान निम्नलिखित कार्य किए जाएंगे। एक, गेज द्वारा कपलर असेंबली का निरीक्षण, इसे पहले भी डिटेल में डिस्क्राइब किया गया है। क, कंटूर मेंटेनेंस गेज द्वारा नकल कंटूर की जांच। ख, कंटूर कंडमिंग लिमिट गेज द्वारा कंटूर की जांच। ग, विंग लिमिट गेज और गार्ड आर्म डिस्टॉर्शन गेज द्वारा अलाइनिंग विंग पॉकेट और गार्ड आर्म के डिस्टॉर्शन की जांच। घ, विंग पॉकेट और गार्ड आर्म की vertical height aligning wing pocket और गार्ड आर्म गेज द्वारा अलाइनिंग विंग पॉकेट और गार्ड आर्म की वर्टिकल हाइट की जांच। ई, अलाइनिंग विंग पॉकेट और गार्ड आर्म के घिसाव की जांच vertical height condemning limit aligning wing pocket और गार्ड आर्म गेज द्वारा की जाएगी। एफ, नकल नोज वियर और स्ट्रेच लिमिट गेज द्वारा नकल नोज वियर और स्ट्रेच लिमिट की जांच करना। दो, कपलर के झुकाव का विजुअल निरीक्षण व सुधारात्मक कार्रवाई करना और सपोर्टिंग डिवाइस की ऊंचाई समायोजित करना जिसे 187 जोड़ या घटाव 2 mm पर रखा जाना चाहिए। तीन, कपलर बॉडी वियर प्लेट के अत्यधिक घिसाव की जांच करना। चार, फ्रंट करियर प्लेट की स्टिफनर प्लेट की मोटाई जंग की जांच करना। यदि कमी 4 mm से अधिक पाई जाती है तो इसे बदल दिया जाना चाहिए। पाँच, anti creep प्रोटेक्शन का निरीक्षण करना। छह, अतिरिक्त anti creep की जांच करना। सात, रेल स्तर से कपलर की ऊंचाई 1090 से 1105 मिलीमीटर मापना, संदर्भ बिंदु नकल का वर्टिकल सेंटर। आठ, जंग और धूल के लिए कपलर हेड और इसकी सब असेंबली की सफाई करना ताकि यह सुचारू रूप से काम कर सके।
नौ, कपलर और ऑपरेटिंग रॉड मैकेनिज्म के कार्यात्मक संचालन की जांच। दस, नकल का एमपीआई करना। आरडीएसओ के पत्र संख्या एमसीबीएल बीसीबीसी दिनांक तीन जून 2021 और 18 अगस्त 2021 के अनुसार। ग्यारह, नकल की कठोरता की जांच करें 241 बीएचएन से दो सौ इक्यानवे बीएचएम मैक्सिमम। बारह, बीडीजी के वेज बोल्ट की टॉकिंग की जांच करें। तेरह, uncoupling rod, slide rod, rotary bar के हैंडल, अनकपलिंग डिवाइस के बाहरी सपोर्ट ब्रैकेट आदि के अत्यधिक घिसाव की जांच करें। सावधानी, नकल लॉकिंग सतह और लॉक आदि जैसे आंतरिक भागों पर स्प्रे न करें। आगे है shop schedule two S S two. Shop schedule एक की सभी मदों के अतिरिक्त जो करना है इस प्रकार है। एक, स्फेरोलास्टिक बियरिंग साइलेंट ब्लॉक का निरीक्षण किसी भी क्षति के लिए किया जाना चाहिए और यदि आवश्यक हो तो बदल देना चाहिए। दो, नकल और कपलर का एमपीआई। आगे देखते हैं शॉप शेड्यूल थ्री में क्या क्या है। शॉप शेड्यूल दो के सभी आइटम के अतिरिक्त इस प्रकार है। CBC और संबद्ध सहायक उपकरण के सभी भागों को डिसमेंटल करके ओईएम के मैनुअल के अनुसार ओवरहाल किया जाना है। एक, दरारें, क्षति, विकृतियों आदि के लिए दृश्य निरीक्षण किया जाना है। दो, anti-creep टेस्ट द्वारा toggle, lock lift lever assembly के वियर की जांच करें। तीन, कपलर शैंक वियर प्लेट के वियर की जांच करें। चार, लॉक, नकल, नकल के पिवट पिन और नकल सपोर्ट पिन के वियर की जांच करें। पाँच, draft gear rubber elastomeric pad के नुकसान, दरार और ढीलेपन की जांच करें। फिर नवीनतम ओईएम सिफारिश के अनुसार बदलें। छह, फाइनल असेंबली और कपलर और ऑपरेटिंग मैकेनिज्म के कार्यात्मक संचालन की जांच करें। चूनकी रेक के आगे पीछे सिरे वाले कोच पर इंजन लगता है, अतः इस कोच पर लगे CBC हैंडल लॉक को खोलकर CBC ऑपरेटिंग मैकेनिज्म को अच्छी तरह से देख ले। कपलर को चला कर देखें कि यह ठीक से खुल रहा है और बंद हो रहा है। CBC लॉक या टॉगल पर अंदर किसी प्रकार का ग्रीस या तेल ना लगा हो, देख ले व साफ कर दें। कपलर को बंद करने के बाद नीचे लगी लॉक अपनी सीट पर प्रॉपर्ली बैठ रहा है। टेल टेल रिसेस लॉक होने के बाद क्लियर दिखाई देती है। टेरिसरी पिन को उसके होल के अंदर डालकर घुमाकर लॉक कर दें। पिन को अच्छी तरह जांच ले कि यह कहीं से टूटी या मुड़ी ना हो। कपलर पर लगे रिस्ट्रिक्टर की भी सही से लगे होने की जांच कर ले। अक्सर अंतिम कोच पर ट्रांजिशन कपलिंग लगी रहती है। इसके clevis, clevis pin, clevis handle और बेबी कपलिंग को विजुअली चेक कर ले। बेबी कपलिंग को कपलर के अंदर डालकर बंद व खोलकर देख ले किसी प्रकार की रुकावट ना हो। इसकी पिन व थ्रेडेड पोर्शन पर तेल आदि डाल दे ताकि यह सुचारू ढंग से चले। सिरे वाले कोच की CBC हाइट भी माप लें। इसके बाद बेबी कपलन को बाहर निकालकर कपलर को बंद करके बेबी कपलन, हैंडल आदि को अच्छी तरह से सिक्योर कर दें।
आगे है एंटी क्रीप प्रोटेक्शन इंस्पेक्शन। साथियों, इस टॉपिक को बड़े ही ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि क्रीप फेलियर होता क्या है। दोस्तों, किसी पदार्थ का या किसी मैकेनिज्म का धीरे धीरे बाह्य वातावरण के कारण या बाह्य बल के कारण टूट जाना या फेल हो जाना ही क्रीप फेलियर है। और इस फेलियर से बचाव के लिए जिस वस्तु तंत्र का इस्तेमाल किया जाता है उसे एंटी क्रीप प्रोटेक्शन वस्तु या मैकेनिज्म बोलते हैं। रेलवे में चलती हुई ट्रेन में धीरे धीरे बाह्य बल के कारण या अन्य किसी कारण से CBC का लॉक का ऊपर उठकर कपलर खुल जाना ही क्रीप फेलियर है। चलती ट्रेन में कपलर में हमेशा खिंचाव रहता है और ऊपर नीचे झटके लगने के कारण लॉक खुलने की संभावना रहती है। इसी के बचाव के लिए CBC में एक एंटी क्रीप मैकेनिज्म का प्रावधान किया गया है। साथियों, वीडियो में पहले भी बताया है कि CBC के टॉगल का डिजाइन कुछ इस तरह बनाया गया है कि यदि लॉक वाइब्रेशंस के कारण या अन्य किसी कारण से ऊपर उठता है तो टॉगल नकल टेल के नीचे अटक जाता है। चूँकि लॉक टॉगल में फिट होता है और वह लॉक को ऊपर नहीं उठने देता और हमारा कपलर खुलने से बच जाता है और ट्रेन पार्ट होने से बच जाते हैं। लेकिन इसके विपरीत जब हमें इसे खोलना होता है तब CBC हैंडल की मदद से कपलर को खोलने की कोशिश करते हैं तो उस टॉगल के डिजाइन के कारण टॉगल नकल टेल के पीछे की ओर जाकर ऊपर उठ जाता है और लॉक को भी अपने साथ ऊपर उठा देता है, जिससे नकल कपलर खुल जाता है। समय के साथ साथ CBC के पार्ट्स जैसे टॉगल, नकल, लॉक आदि में वेयर एंड टियर के कारण यह एंटी क्रीप प्रोटेक्शन फेल हो जाता है। इसी मैकेनिज्म को चेक करने के लिए हम एंटी क्रीप प्रोटेक्शन इंस्पेक्शन करते हैं कि यह सही काम कर रहा है या फेल है। तो चलिए यह इंस्पेक्शन कैसे किया जाता है देखते हैं।
Anti-creep protection inspection.
Step by step समझने की कोशिश करते हैं। जब कोच रैक से अलग होता है तभी यह टेस्ट किया जाता है। स्टेप एक में कपलर के सामने खड़े होकर नकल को बंद अवस्था में कर दें और देख ले कि लोग अपनी सीट पर प्रॉपरली बैठ गया है। इस टेस्ट को करने के लिए दो प्राई बार या बड़े स्क्रू ड्राइवर या इस तरह की रोड का इस्तेमाल किया जाता है। स्टेप टू, एक स्क्रू ड्राइवर को लॉक और नकल टेल शेल्फ के बीच फंसाकर लॉक को ऊपर उठाते हैं। स्टेप थ्री, लॉक को इतना ऊपर उठाते हैं कि टॉगल का ऊपरी हिस्सा पूरी तरह से नकल के नीचे एंगेज कर जाए। जैसा कि देख रहे हैं, टॉगल का ऊपरी हिस्सा कर्व्ड शेप में ऊपर उठा हुआ है और नकल टेल के नीचे का मैचिंग सरफेस उसी शेप में दबा हुआ है, जिससे कि टॉगल इसमें अच्छी तरह एंगेज हो जाता है। स्टेप फोर, अब एक प्राइबा को कपलर के नीचे जहां लॉक लेग है और उसके फ्रंट के बीच प्राइबा डालकर अपनी तरफ नीचे से पूरे जोर से खींचते हैं। प्राइबा का ऊपरी हिस्सा उसे पीछे की तरफ दबाने की कोशिश करता है, यानी टॉगल को पीछे की ओर धकेलने की कोशिश करते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। लॉक खुलना नहीं चाहिए, अन्यथा फेल है। स्टेप फाइव, ऐसा करने से हमारा टॉगल निर्धारित सीमा में एंगेज रहना चाहिए, जैसा कि दिखाया गया है।
कम से कम एक बटा आठ इंच अपनी ओर बाहर होना चाहिए। अगर लॉक खुल जाए या टॉगल निर्धारित सीमा में नहीं बैठता है तो हमारा anti creep प्रोटेक्शन फेल है। ऐसी अवस्था में टॉगल या नकल या दोनों को बदल दें। स्टेप सिक्स, सही से मेजरमेंट लेने के लिए दिखाया गया है कि टॉगल कम से कम तीन बटा आठ इंच नकल टेल में एंगेज रहे। यही anti creep protection inspection है।
Points to be checked in the event of train parting.
Train के अलग होने की स्थिति में जांचे जाने वाले बिंदु। एक, ट्रेन नंबर और नाम। दो, ट्रेन का प्राथमिक रखरखाव डिपो। तीन, ट्रेन के अलग होने का सेक्शन और स्थान। चार, शामिल कोच का पीआरओ विवरण। पाँच, ट्रेन के अलग होने में शामिल CBC का मेक। छह, यदि ट्रेन लोको और कोच के बीच में अलग हो जाती है। ए, बेस शेड के साथ लोकोमोटिव का शेड्यूल विवरण दर्शाया जाना चाहिए। बी, लोकोमोटिव कपलर हेड का प्रकार, चाहे वह ई टाइप हो या H type. C, rail level से कोच की ऊंचाई CBC केंद्र लोडेड और अनलोडेड स्थिति। डी, रेल लेवल से लोकोमोटिव की ऊंचाई CBC केंद्र लोडेड और अनलोडेड स्थिति। ए, वर्टिकल रेस्ट्रिक्टर दिया गया है या नहीं। एफ, एसएलआर पावर कार के ओवरलोडिंग की जांच गेज के साथ प्रारंभिक स्टेशन पर की गई थी या नहीं। लेटर नो एमसीएलएचबी कोच दिनांक 26 जुलाई 2010। जी, अंतिम कपलन के समय क्या एसएलआर पावर कार कपलर का नकल खुला था या लोकोमोटिव कपलर का नकल खुला था या दोनों कपलर का नकल खुला था। एच, अंतिम स्टेशन जिसमें लोको को जोड़ा गया था। सात, ट्रेन के विभाजन में शामिल दोनों CBC के नकल्स की लॉकिंग स्थिति, क्या नकल लॉक या खुले पाए गए थे। आठ, CBC के लॉक लिफ्ट लीवर की स्थिति जिसमें नकल खुला पाया गया था, क्या लॉक लिफ्ट लीवर पूरी तरह या आंशिक रूप से गिरा था। नौ, मैनुअल अनकपलिंग रॉड की लॉकिंग स्थिति, क्या ये लॉक थी। दस, ट्रेन के विभाजन में शामिल CBC में संशोधन का विवरण। ग्यारह, लॉक लिफ्ट लीवर की स्थिति, संकेत चिन्ह, बफर ऊंचाइयों में सापेक्ष अंतर आदि को दर्शाने वाले CBC की तस्वीरें ली जानी चाहिए। बारह, उस सेक्शन की स्थलाकृतिक सूचकांक योजना जहां ट्रेन अलग हुई थी। ट्रैक की स्थिति जैसे कम जोड़, वक्रता आदि की उपस्थिति। तेरह, ड्राइवर, गार्ड, ऑपरेटिंग स्टाफ और अधिकारी का बयान जो ट्रेन के अलग होने की स्थिति में शामिल थे। चौदह, संचालन संबंधी विशेषताएं जैसे सावधानी आदेश, आपातकालीन ब्रेक लगाना या कोई अन्य प्रथम दृष्टया कारण जो ट्रेन के अलग होने में योगदान दे सकता है। पंद्रह, कोई अन्य कारक जो CBC के खुलने में योगदान दे सकता है। सोलह, क्या कपलन के समय कोई कठिनाई देखी गई थी?
सभी संबंधित कर्मचारियों, अधिकारियों को इस चेक लिस्ट से अवगत कराया जाना चाहिए। रेलवे को सलाह दी जाती है कि वे ट्रेन के अलग होने की घटनाओं को रिकॉर्ड करने और आरडीएसओ को रिपोर्ट करने में उपरोक्त चेकलिस्ट का पालन करें।
साथियों, इसी के साथ हम इस टॉपिक को यहीं समाप्त करते हैं। आशा है मेरे सी एंड डब्ल्यू साथियों को कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। धन्यवाद साथियों, आपका दिन शुभ हो।